जैसा कि हम जानते हैं कि भारत इंग्लेंड दोरे के लिए तैयार है और वो लंडन पहुच चुकी है और वो अपनी तैयारी जोर शोर से कर रही है भारत का पहला मैच इंग्लेंड से 3 जुलाई को होना है भारती टीम लंडन पहुच चुकी है लेकिन इसी बीच एक बुरी खबर आ रही है कि रोहिट शर्मा प्रैक्टिस करते वग्ग उनके पैर में गंभीर चोट लेगी है बताया जा रहा है कि रोहिट शर्मा और सिधार्ट कोल जब नैट प्रैक्टिस कर रहे थी तो सिधार्ट कोल की एक बॉल जाकर उनके खुटने में जा लगी जिसके बाद उन्हें तुरंद आराम के लिए भीज दिया गया इसके बाद रोहिद फ्रैक्टिस नहीं कर पा रही है बता दें कि रोहिद शर्मा ने यो यो टेस्ट पास कर लिया है और वो भारती टीम के साथ इंग्लेंड दोरे पर है लेकिन ने फ्रैक्टिस के दोरान लगी ये गंफीर चोट भारती टीम के लिए खत्रास साबित हो सकती है रोहिद शर्मा एक बहतरीन बल्ले बाज हैं लेकिन चोट के चलते शायद वो मैच्च ना खेल पाए अगर आपको हमारी ये स्टोरी पसंद आई तो इसे लाइक करें और अपने व्यूज हमें कमेंट करके जरूर बताएं डेली ट्रेंडिंग न्यूस की रिपोर्ट सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटिस्ट और इंट्रस्टिंग न्यूस के लिए